भगवान शिव की शिक्षाओं के अनुसार मनुष्य की तरक्की या उन्नति का कोई निश्चित सीमा नहीं है। शिव का दर्शन, जिसे शैववाद कहा जाता है, हमें यह सिखाता है कि आत्मा अनंत है और इसका विकास भी अनंत हो सकता है। भगवान शिव के अनुसार मनुष्य की तरक्की के कुछ महत्वपूर्ण पहलू। पहला, आध्यात्मिकता, आध्यात्मिक जागरूकता। शिव के अनुसार आत्मा का ज्ञान और चेतना की उच्च अवस्थाएं ही असली तरक्की है। मनुष्य जितना अधिक आने के लिए भीतर की चेतना का अनुभव करता है, उतना ही वह अपनी आत्मा के निकट आता है और यह एक सीमा यात्रा है। दूसरा, आत्मा नियंत्रण और तपस्या। शिव योग्य तपस्या के देवता हैं। मनुष्य अपने मन और इंद्रियों पर नियंत्रण पाने के माध्यम से मनुष्य उच्च स्तर अवस्था को प्राप्त कर सकता है। तपस्या और साधना से आत्मा की शुद्धि होती है और व्यक्ति अपने चेतना को विस्तार दे सकता है। तीसरा, कर्म और धर्म। शिव का सिद्धांत कर्म और धर्म पर आधारित है। वे कहते हैं कि मनुष्य के कर्म और धर्म के पालन उसकी प्रगति होती है। अच्छे कर्म और अपने धर्म का पालन करना ही मनुष्य की असली तरक्की है। चौथा, अज्ञानता का नाश। शिव को अज्ञानता का नाशक माना जाता है। वे ज्ञान के प्रतीक है और उनका कहना है कि जब तक मनुष्य अज्ञानता, मोह और अहंकार से मुक्ति नहीं होता, उसकी सच्ची प्रगति नहीं हो सकती। इसी प्रकार भगवान शिव के अनुसार मनुष्य की तरक्की एक अंतहीन प्रक्रिया है जो आत्मा के अनंत विकास पर आधारित है। यह न केवल भौतिक और मानसिक स्तर पर बल्कि आध्यात्मिक स्तर पर भी होना चाहिए। इसका कोई समय सीमा नहीं है क्योंकि आत्मा की यात्रा अनंत है।